Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट थ्री है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सभी रिपोर्टर्स फैशन शो में आए होते हैं। जैसे ही टैंग और शेन वहां पहुंचते हैं, सभी उन पर सवालों की बारिश कर देते हैं, पर शेन सभी को इग्नोर कर देता है। बाद में जब शाओ और फू भी वहां पहुंच जाते हैं तो सभी लोग शाओ और फू के रिलेशनशिप के बारे में जानना चाहते थे। फू ने बताने ही वाला था कि वो शादी करने वाला है, पर शाओ उसे रोक देती है, हम बस अच्छे दोस्त हैं। फू शाओ को बोलता है, ये क्या, हम कब से दोस्त बन गए? शाओ बोलती है, तुमने ही तो कहा था ना कंपटीशन के बाद ही हम एंगेजमेंट की अनाउंसमेंट करेंगे, पर एक्चुअली में तो शाओ अब मिन से शादी करना चाहती थी, इसीलिए वो फू को अवॉइड कर रही होती है। कंपटीशन स्टार्ट होता है, मॉडल्स आती है। शाओ के डिजाइन देखकर सभी तारीफ करने लग जाते हैं, इवन उसके साथ काम भी करना चाहते थे। ये सब देखकर टैंग तो हैरान हो जाती है क्योंकि ये सारे डिजाइन तो उसके थे। टैंग की मॉडल्स को देखकर सभी लोग बोलने लग जाते हैं, ये क्या, ये तो शाओ के डिजाइन है ना। शाओ तो एक्टिंग करने लग जाती है, माना कि तुम मेरी बहन हो, सारा काम भी तुमने मेरे पास से सीखा है, पर तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए था। टैंग बोलती, क्या बकवास कर रही हो, डिजाइन मेरे थे जो तुमने चुरा लिए और मुझ पर ही इल्जाम डाल रही हो। शाओ तो रोने धोने की नौटंकी करने लग जाती है, मैंने इतनी मेहनत की और तुमने चुरा ली। शैन बोलता है, अब हम क्या करेंगे। शाओ तो फू के गले लग जाती है और मासूम बनने लगी थी। फू बोलते है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। टैंग बोलती है, ये तुम बोल रहे हो। सभी टैंग के बारे में बातें करने लग जाते हैं, ये कैसी बहन है, आज के बाद हम इसके साथ काम नहीं करेंगे। टैंग बोलती है, मैं लास्ट चांस दे रही हूँ, सबको सच बता दो तुमने मेरे डिजाइन चुराए हैं। शाओ सोचती है, कहीं इसके पास कोई एविडेंस तो नहीं है ना मेरे अगेंस्ट, ऐसा कैसे हो सकता है। ये सोचने के बाद बोलती है, मैं क्या सच बताऊं, सच तो तुम बताओ ना, तुमने मेरे डिजाइन कॉपी किए हैं, बोल दो सबके सामने, मैं तुम्हें माफ कर दूंगी, आखिरकार तुम मेरी बहन हो। टैंग बोलती है, ओके, बाद में ये मत कहना मैंने तुम्हें चांस नहीं दिया था। टैंग एक वीडियो चलाती है जिसमें जो बंदा डिजाइन चुराने गया था उसको पकड़ लिया गया था और वो बोलता है, ये सब मुझे शाओ ने करने को कहा था। शाओ बोलती है, ये क्या, मैंने कुछ भी नहीं किया है। सभी बातें करने लग जाते हैं, हम तो टैंग को गलत समझ रहे थे, पर ये डिजाइन तो शाओ ने ही चुराए थे। टैंग बोलती, अगर तुम अभी भी अपनी गलती नहीं मान रही हो तो मेरे पास दूसरा ऑप्शन भी है। यहाँ वो वीडियो दिखाती है जिसमें शाओ मिन के साथ थी, जिसमें वो बोल रही होती है, मुझे फू से डर नहीं लगता क्योंकि वो मिन जितना पावरफुल नहीं है, इसीलिए मैं तुमसे शादी करूंगी। बस एक बार मैं डिजाइनिंग कंपटीशन में फर्स्ट आ जाऊं क्योंकि फू मेरी हेल्प कर रहा है टैंग के डिजाइन को चुराने में। टैंग बोलती है, क्या अब यकीन हो गया तुम्हें? फू बोलता है, ये क्या चल रहा है?
शाह बोलती है, मैंने कुछ नहीं किया, ये वीडियो फेक है। फू से थप्पड़ मारता है, तुम मुझे चीट कर रही थी, मैंने तुम्हारे लिए टैंक को छोड़ दिया। शाह तो उसे मनाने लग जाती है, मुझ पर यकीन करो जान, मैं तुमसे ही प्यार करती हूँ। फू बोलता है, वो तो मैंने देख ही लिया तुम कितना प्यार करती हो। फू टैंक से माफी मांगने लग जाता है, मैंने तुम्हें गलत समझा पर आज भी तुम्हें ही पसंद करता हूँ, तुम मेरे पास वापस आ जाओ ना। शान बोलता है, भूलो मत, अब ये मेरी वाइफ है। टैंग बोलती है, तुम तो प्रॉपर्टी की वजह से मुझसे शादी करने वाले थे ना। फू बोलता है, नहीं, शाओ ने मुझे फंसा लिया था। शाओ बोलती है, तुम तो मुझसे शादी करने वाले थे ना। फू बोलता है, तुम तो मिन के साथ मजे कर रही थी ना। शाओ टैंक को मारने वाली थी, फू उसे रोक लेता है, मेरी टैंक को टच भी मत करना। टैंक अपने डिजाइन फेंक देती है, क्योंकि तुमने ये डिजाइन चुरा लिए हैं तो अब ये किसी काम के नहीं, कचरे के बराबर हैं। और अपने न्यू मॉडल्स को बुलाती है। एक्चुअली में टैंक ने बैकअप प्लान रखा हुआ था। मॉडल्स के ड्रेस देखकर सब इम्प्रेस हो जाते हैं। शाह बोलती है, तुमने ये जानकर किया है ना मुझे एम्बेरस करने के लिए। टैंक बोलती है, तुमने भी शादी वाले दिन यही किया था ना, अब निकलो यहाँ से। सभी लोग टैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहते थे। टैंक बोलती है, अब मैं गू ग्रुप के साथ काम करूंगी, आप सब वहीं आ जाना। टैंक ने तो शैन की हेल्प कर दी थी उसकी कंपनी का नाम लेकर। टैंक बोलती है, हस्बैंड जी कैसी लगी मेरी डिजाइन? शैन बोलता है, कमाल का। वो जा रहा होता है, शाहू से रोक लेती है, वो झूठ बोल रही है, उसकी बात पर यकीन मत करना। वो बोलता है, ये बताओ तुम कब से मिन के साथ हो? शाहू बोलती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। फू बोलता है, अब भी तुम मुझे बेवकूफ समझती हो क्या? और उसे छोड़कर चला जाता है। बेचारी शाहू तो चिल्लाती रह जाती है। शाहू सब कुछ अपनी मोम को बता रही होती है। मोम बोलती है, ये सब टैंग ने किया है ना, उसकी इतनी हिम्मत कैसे हो गई? तभी डैड आ जाते हैं, ये क्या किया तुमने? स्टेप मोम बोलती है, इसमें शाओ की कोई गलती नहीं है, सब टैंक की वजह से हुआ है। डैड स्टेप मोम को तमाचा लगा देते हैं। शाओ ने उसके डिजाइन चुराए हैं और तुम कह रही हो इसमें टैंक की कोई गलती नहीं है, क्या बात है। स्टेप मोम बोलती है, तुमने मुझे थप्पड़ कैसे मारा? डैड बोलते हैं, मैं तो घर से भी निकालने वाला हूँ क्योंकि मेरी कंपनी में सारी डील अब टैंक को ही मिल रही है, ऐसे ही चलता रहा तो हम बैंकरप्ट हो जाएंगे। स्टेप मोम बोलते हैं, तो आप टैंक की हेल्प ले लो। डैड बोलते हैं, अच्छा हमने उसके साथ जो गलत किया है वो हमारी हेल्प क्यों करेगी? शाह बोलते हैं, हम उसकी मोम का यूज कर सकते हैं। यहाँ टैंक को भी पता चल गया था उसके डैड की कंपनी में क्या चल रहा है। तभी टैंक को उसके डैड का कॉल आता है, जल्दी घर पर आ जाओ, कंपनी को तुम्हारी हेल्प चाहिए। टैंक बोलती है, मैं कब से आपकी हेल्प करने लगी? डैड बोलते हैं, तुम्हारी माँ मेरे पास है। टैंक बोलती है, उन्हें कुछ मत करना, मैं आ रही हूँ। जबकि मोम तो टैंक के पास ही थी। टैंक अपने डैड के घर आ जाती है और स्टेप मोम तो कुछ ज्यादा ही मीठा बन रही होती है। टैंक बोलती है, रहने दो, ये एक्टिंग बंद करो। शाओ बोलती है, तुम ऐसी बातें कैसे कर रही हो? डैड उस पर चिल्लाते हैं, इसीलिए वो माफी मांगने लगती है।
अब तो मैंने फू से भी ब्रेकअप कर लिया है। डैड बोलते हैं ये तुम्हारी बहन है, माफ भी कर दो अब। टैंग बोलती है आपने मुझे क्यों बुलाया है? डैड बोलते हैं तुम्हें पता है ना मेरी कंपनी में क्या चल रहा है, वैसे भी अब तुम शेन की वाइफ हो, उसे कहो ना मेरी कंपनी में इन्वेस्ट करे। टैंग बोलती है आपने सोचा कैसे मैं ऐसा करूंगी? डैड बोलते हैं वो तुम्हारी भी तो कंपनी है ना। टैंग बोलती है मेरे नाम पर तो कुछ भी नहीं है। डैड बोलते हैं मैं तुम्हारे नाम पर दो परसेंट शेयर्स कर दूंगा। टैंग बोलती है इतने से क्या होगा, मुझे दस परसेंट चाहिए। डैड बोलते हैं तुम अपनी माँ के बारे में सोचो और उसकी मोम को दिखाते हैं। टैंग बोलती है कुछ भी कर दो, मैं शैन से आपके लिए कोई हेल्प नहीं मांगने वाली। स्टेप मोम डैड को बोलती है आप इसे दस परसेंट शेयर दे दो, क्योंकि कंपनी नहीं रहेगी तो बचेगा ही क्या। डैड मान जाते हैं। इवन उन्होंने तो कॉन्ट्रैक्ट भी रेडी करवा लिया था। टैंक साइन कर देती है। डैड तो खुश हो जाते हैं, पर तभी शैन पुलिस को लेकर आता है क्योंकि डैड ने मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म किया होता है। इवन डैड ने टैंक की मोम को भी गलत दवाइयाँ देकर उन्हें बीमार कर रखा था। डैड बोलती क्या है ये सब? शाह बोलती है अभी हमने तुम्हारी मोम को दिखाया था, तुम्हें डर नहीं लगता? टैंग बोलती है मुझे पता है वो भाग गई है, इसलिए झूठ मत बोलो। शाह बोलती है क्या एविडेंस है कि वो तुम्हारे पास है? टैंग के पास कोई एविडेंस नहीं था, पर शैन बोलता है मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। डैड तो चिल्लाने लग गए थे, मैंने कुछ भी नहीं किया। शैन उस डॉक्टर का फोटो दिखाता है, अब कुछ याद आया आपको? तभी मोम भी आ जाती है जो एकदम ठीक हो चुकी थी। टैंग की मोम बोलती है तुम दूसरी शादी करना चाहते थे इसीलिए तुमने मुझे पागल बना दिया ना, पर अब मैं ठीक हो गई हूँ। अब तो सभी को पुलिस स्टेशन जाना पड़ता है। टैंग बोलती है आप ठीक कब हुई? मोम बोलती है मैं पहले से ही ठीक थी, बस एक्टिंग कर रही थी, मुझे डर था वो तुम्हें मार ना दे और बाकी का ट्रीटमेंट शैन ने मेरा करवा दिया था। तभी शैन को किसी लड़की का कॉल आ जाता है, मैं वेट कर रही हूँ। उस लड़की के साथ मिन भी था। ये लड़की कोको होती है जो शैन की एक्स गर्लफ्रेंड है और उसकी चाइल्डहुड फ्रेंड भी। मिन कोको को बोलता है आज भी शैन के दिल में तुम हो। कोको बोलती है हाँ। मिन बोलता तुम्हें उसे अपने पास वापस बुलाना होगा, लेकिन हो सकता है तुम अब्रोड चली गई थी तो शैन तुम्हें भूल गया हो और अब तो शैन ने शादी भी कर ली है। कोको बोलती है वो मुझे आज भी प्यार करता होगा। मिन बोलता है पर सुना है शैन की वाइफ प्रेग्नेंट है। कोको बोलती है मतलब अब हमारे बीच कुछ नहीं हो सकता है। मिन बोलता है एक लड़की है जो तुम्हारी हेल्प कर सकती है। कोको पूछती है वो कौन है? तभी यहाँ पर शाऊ आ जाती है। कंपनी में अब टैंग ने सीईओ की पोजीशन ले ली होती है। किसी को भी प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि टैंग की वजह से पहले भी इन लोगों को काफी प्रॉफिट मिला था। सभी बहुत ज्यादा खुश होते हैं। तभी यहाँ बहुत से एक्सपेंसिव गिफ्ट्स आते हैं। टैंग सोचती है ये किसने दिए होंगे। मोम बोलती है तुम्हें शैन से मिलना चाहिए। टैंग शैन के पास आती है और उसे डराने वाली थी, पर शैन तो उसे ही डरा देता है और बोलता है तुम्हें गिफ्ट पसंद आए। टैंग बोलती है क्या वो सब तुमने भेजे थे?
शैन बोलता है, तुम मेरी वाइफ हो तो इतना तो कर ही सकता हूँ ना। टैंग सोचती है, ये मेरी कितनी हेल्प कर रहा है, जबकि ये बच्चा भी शैन का नहीं है। शैन उसे कुछ बताने ही वाला था, तभी उसे पुलिस स्टेशन से कॉल आता है, शाओ भाग गई है। असिस्टेंट आकर बताता है, आपकी मोम को शाओ ने किडनैप कर लिया है। मोम एक वेयर हाउस में होती है। शाओ मोम को थप्पड़ मार कर बोलती है, ये सब आपकी वजह से हुआ है, आप पागल नहीं थी, एकदम ठीक थी। मोम बोलती है, तुम ये सब क्या कर रही हो? शाओ बोलती है, आप पागल होती तो मैं कभी भी आपको किडनैप नहीं करती। मोम बोलती है, अगर मारना है तो मार दो ना। शाओ बोलती है, इतनी भी क्या जल्दी है, पहले आपकी बेटी को तो निपटा दूं। टैंग को कॉल आता है, तुम्हारी मोम मेरे पास है, आके ले जाओ। टैंग आती है और बोलती है, तुम ये सब क्यों कर रही हो? शाओ बोलती है, तुमने मुझसे सब कुछ चुरा लिया है। टैंग बोलती है, वो सब मेरा ही था। शैन सोचता है, ये सब अकेले शाओ तो नहीं कर पाएगी, जरूर उसके पीछे कोई है। शैन शाओ के पास आने लगता है और बोलता है, तुमने ये सब अकेले नहीं किया, तुम अपने मोम डैड के बारे में सोचो क्या होगा उनका, तुम यहाँ से सीधा जेल जाओगी। शाओ बोलती है, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब मैंने नहीं किया। शैन बोलता है, तुम अकेले तो कुछ नहीं कर सकती हो। शाओ मोम को मारने वाली थी पर शैन उसे बचा लेता है और टैंग को बाहर जाने को बोल देता है। टैंग बाहर आती है मोम को लेकर, तभी आग लग जाती है। टैंग वापस आती है और शैन को देखती है, उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब थी। शैन बोलता है, ये सब मिन ने किया है। कुछ टाइम पहले शैन जब शाओ को पूछ रहा होता है, बताओ तुम्हारे साथ कौन मिला हुआ है, तब मिन ने ही उसे पीछे से मारा था और बोलता है, कुछ राज कभी बाहर नहीं आ पाते और तुम भी यहाँ से बाहर नहीं जा पाओगे, और यहाँ आग लगा देता है। टैंग बोलती है, चलो मेरे साथ। शैन बोलता है, तुम्हें पता है जिस लड़की के साथ तुमने वन नाइट स्टैंड किया था वो मैं था, अब तो तुम्हें मुझसे नफरत होगी ना। टैंग बोलती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी शैन बेहोश हो जाता है। शाओ मिन को बोलती है, अब हम शादी करेंगे ना, और तुमने कहा था उसके बाद हम अब्रोड चले जाएंगे। मिन बोलता है, पर तुम्हारे मोम डैड? शाओ बोलती है, मैं उनसे मिलने के लिए आती रहूंगी। पर तभी मिन शाओ को चाकू मार देता है। शाओ बोलती है, तुमने ये क्यों किया, तुमने मुझसे प्यार किया था ना। मिन बोलता, मुझे अच्छे से पता है तुम मेरे पीछे इसीलिए थी क्योंकि मेरे पास पैसे हैं, वरना तुम तो मुझे देखती भी नहीं, इसीलिए मैंने ये सब किया। मिन शाओ को मार देता है और बोलता है, अब गु ग्रुप का सब कुछ मेरा होगा। तभी यहाँ कोको आ जाती है, वो तो बहुत ज्यादा डरी हुई होती है, क्या तुमने इसको मार दिया? मिन बोलता, नहीं ये तो खुद ही मर गई, वैसे तुम्हें कुछ नहीं करने वाला मैं, मैं तुमसे शादी करूंगा ना। एक्चुअली मैं कोको रिच फैमिली से होती है, इसलिए मीनू से शादी करना चाहता था ताकि और भी ज्यादा रिच बन जाए। मीन बोलता है, अब तो शैन भी नहीं रहा। कोको बोलती है, क्या तुमने उसे भी नहीं छोड़ा? मीन बोलता है, नहीं, शैन को तो शाओ ने मारा है। कोको ने सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया होता है। न्यूज में आता है शैन मर गया है। ये सुनकर डैड को तो रोना आ रहा होता है, पर स्टेप मॉम बोलती है, अच्छा ही हुआ ये हमारी रेपुटेशन खराब करता था। डैड बोलते, तुम तो चुप ही रहो, वही अच्छा रहेगा। मिन बोलता है, डैड मुझे भी बहुत रोना आ रहा है, पर हमें शैन की कंपनी के बारे में सोचना चाहिए ना। कोको सब समझ रही होती है। शैन कोमा में होता है।
टैंग ने जानकर ये न्यूज़ फैलाई होती है ताकि अब शैन को कोई भी हर्ट ना कर पाए। टैंग बोलती है, तुमने मुझे झूठ बोला, पर मैं तुम्हें माफ कर दूंगी हमारे बच्चे के लिए, इसलिए जल्दी से ठीक हो जाओ। टैंग घर पर आती है, तभी उसे कोको मिल जाती है। कोको बोलती है, मुझे भूख लगी है। टैंग दोनों के लिए नूडल्स बनाती है। कोको को टैंग पसंद आ जाती है और उसे बताती है, मैं शैन की एक्स गर्लफ्रेंड हूँ, पर अब तो शैन नहीं रहा, इसलिए अब तुमसे लड़ने का कोई मतलब नहीं है। वैसे भी ये सब मिन ने किया है, इसका एविडेंस मेरे पास है, मैंने तुम्हें भेज दिया है। टैंग वो रिकॉर्डिंग सुन रही होती है। मिन शैन के ऑफिस में आता है जहाँ टैंग भी होती है। मिन पूछता है, तुम यहाँ क्यों आई हो? टैंग बोलती है, मैं शैन की वाइफ हूँ तो मैं यहाँ क्यों नहीं आ सकती? मिन बोलता है, पर अब मुझे सब मिलने वाला है। टैंग बोलती है, मैं उसकी वाइफ हूँ ना, तो सब तो मुझे ही मिलेगा। मिन बोलता है, पर तुम तो प्रेग्नेंट हो ना, वैसे भी दो दिन के बाद शेयर होल्डर्स की मीटिंग है, उसमें मुझे ही सीईओ बना दिया जाएगा। टैंग बोलती है, दो दिन बाद जो होगा वो देखा जाएगा, अभी तुम यहाँ से निकलो। टैंग मन में सोच रही होती है, शैन तुम्हें जल्दी से होश क्यों नहीं आ जाता। तभी यहाँ मोम डैड भी आ जाते हैं और बोलते हैं, तुम तो प्रेग्नेंट हो ना, तुम्हें कंपनी नहीं संभालनी चाहिए। शैन का ट्रीटमेंट चल रहा होता है। टैंग की मोम शैन के साथ थी। ऐसे ही दो दिन निकल जाते हैं और शेयर होल्डर की मीटिंग में सभी मिन को सीईओ बनाना चाहते थे। टैंग तो नर्वस हो रही होती है, किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी मिन के सीईओ बनने से, पर तभी यहाँ शैन आ जाता है, मैं अभी मरा नहीं हूँ। मिन तो हैरान हो जाता है और बोलता है, भाई तुम आ गए। शैन मिन को बोलता है, तुमने ही तो मुझे मारने का ट्राई किया था ना। इवन वो रिकॉर्डिंग भी सभी को सुना देता है। डैड तो मिन को थप्पड़ मारती है और पुलिस मिन को ले जाती है। स्टेप मॉम बोलती है, मैंने मिन को कुछ भी नहीं कहा था। शैन बोलता है, ये मेरी कंपनी है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, निकलो यहाँ से। टैंग तो शैन के कान पकड़ लेती है, तुम्हारी चाइल्डहुड स्वीट हार्ट है ना, तुमने बताया भी नहीं मुझे। शैन बोलता है, मेरी माँ मुझे छोड़ दो। यहीं पर इस ब्यूटीफुल सी लव स्टोरी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे, बाय बाय।